लाडल्या बहिणीचा लाडका दादा अजित दादा.
Maharashtra में NDA ने जबरदस्त जीत हासिल लगभग कर ली है, क्योंकि जो सीट्स है बहुमत का आंकड़ा काफी पहले ही पार हो चुका है, 200 से ज्यादा सीट्स मिल चुकी है, 288 टोटल सीट है और इसमें जो NDA है उसने जबरदस्त प्रदर्शन किया इस बार चुनाव में। लेकिन इस पूरे चुनाव में जो सबसे बड़ा चेहरा बनकर सामने आया है देखा जाए तो वो है Ajit Pawar, जिनको लेकर तमाम तरीके के सवाल उठ रहे थे कि वो आ, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन चाचा वर्सेस भतीजा था, कैसे कहा जा रहा था कि जो sharad pawar है, जैसे लोकसभा चुनाव में जनता ने Ajit Pawar को नकार दिया है, वैसे ही अब विधानसभा चुनाव में इनकी राजनीति का जो कह सकते हैं कि बोरिया बिस्तर है वो लेकर उनको हटना पड़ेगा राजनीति से। लेकिन Ajit Pawar ने ये सारा खेल जो है पलट दिया और अब जो हाल बुरा किया है वो है एनसीपी यानी कि sharad pawar का। इसके पीछे भी बहुत बड़ा खेल है, लेकिन आपको बताएंगे कि कैसे। लोकसभा चुनाव में जो Ajit Pawar की पार्टी एनसीपी है उसको सिर्फ एक सीट मिली थी, लेकिन विधानसभा चुनाव में सिर्फ 59 सीट्स उनकी पूरी पार्टी को मिली थी और उसमें भी उन्होंने जो जीत हासिल की है, लगभग अभी तक जो इलेक्शन कमीशन की डेटा के मुताबिक 41 सीटें उनके पास आ रही है। तो ये बड़ा एक डेटा है, एक अच्छी खासी सीटें उन्होंने जीती है। इसमें भी उन्होंने कई सारी चीजें अगर देखेंगे तो Ajit Pawar ने अपना एक औहदा बनाया, एक ऑरा उन्होंने क्रिएट किया इस पूरे इलेक्शन के टाइम पे। कैसे जब Ajit Pawar को एनसीपी एसपी के जो नेता है यानी कि sharad pawar समर्थक जो है वो लगातार Ajit Pawar को तरह तरह की बातें कहते रहे, उनकी आलोचना करते रहे, उनको निकम्मा, उनको नकारा, बहुत कुछ कहा गया पूरे चुनाव वक्त में। लेकिन Ajit Pawar ने संयम बरता। उन्होंने अपने पार्टी के नेताओं को साफ कहा कि sharad pawar अपने चाचा को कोई कुछ बुरा नहीं बोलेगा, पर्सनल कमेंट नहीं किया उन्होंने। उन्होंने ये भी एक मैसेज दिया कि ये पारिवारिक लड़ाई नहीं है। कई बार उन्होंने इमोशनल कार्ड खेला कि ये जरूरी कदम था और उन्होंने 2019 के इंटरव्यू का जिक्र किया। चुनाव वोटिंग से ठीक पहले उन्होंने ये एक इंटरव्यू में कह दिया कि 2019 में जब उन्होंने पार्टी छोड़ी, जब वो bjp में गए, NDA में गए, तब उस मीटिंग में sharad pawar भी मौजूद थे, उनके साथ गौतम अडानी भी मौजूद थे। ये पूरा एक नैरेटिव सेट कर दिया गया। जिस तरीके से उन्होंने अपने मुस्लिम कैंडिडेट का सपोर्ट किया, भले ही bjp की तरफ से मना किया गया बार बार, लेकिन फिर भी Ajit Pawar ने नवाब मलिक को टिकट दिया जिनके ऊपर ईडी का केस था और तमाम bjp के नेता इसके खिलाफ थे। bjp ने कहा हम इनका प्रचार भी नहीं करेंगे, लेकिन Ajit Pawar ने खुलकर कहा कि अगर bjp वाले प्रचार करने ना भी आए तो भी चलेगा। उन्होंने सिर्फ ना सिर्फ नवाब मलिक को दिया बल्कि उनकी बेटी को भी टिकट दिया, साथ ही साथ बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान सिद्दीकी के बेटे को भी टिकट दिया और ऐसे तमाम जो चीजें सामने आई यही आई कि जो Ajit Pawar है उन्होंने एक अपने समर्थकों को ये मैसेज दिया कि वक्त आने पर जरूरत पड़ी तो वो एमवी में भी जा सकते हैं या वो NDA को भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि उनमें वो दम है। उन्होंने ये अपने, अपनी एक इमेज बनाई इस पूरे इलेक्शन में। तभी वो कभी मोदी के सभा में भी कभी-कभी नहीं गए, प्रधानमंत्री मोदी के सभा में वो कई बार नहीं गए। उन्होंने इसका भी विरोध किया जो एक नैरेटिव bjp ने सेट किया Maharashtra में, बटेंगे तो कटेंगे, उन्होंने इसका भी विरोध किया कि ये सब बातें यहाँ नहीं चलेगी। और इसका एक फायदा जो वो NDA के साथ आए, इसका एक बड़ा फायदा उनको ये मिला कि जिन सीटों पर आ, Ajit Pawar की पार्टी लड़ रही थी वहां पर bjp या शिंदे गुट के नेता नहीं थे, कैंडिडेट्स नहीं थे, तो यहां पर उनको हिंदू वोट्स, जो हिंदुत्ववादी वोट्स था वो भी उनको मिला, मुस्लिम वोट भी उनके पक्ष में आए, क्योंकि जो मुस्लिम बहुल सीटें हैं, लगभग 30 के आसपास सीटें हैं, यहां पर NDA ने ज्यादा बेहतर प्रदर्शन किया है। तो इसमें भी कहीं ना कहीं Ajit Pawar ने सेंधमारी की है और इसीलिए इस चुनाव का हीरो Ajit Pawar को कहा जा रहा है कि कहा उनसे कोई उम्मीद नहीं थी, उनको कहा जा रहा था कि वो फ्लॉप हो जाएंगे, लेकिन उन्होंने कैसे चुनाव में बढ़िया कमान संभाली है। इसीलिए अब चुनाव में अब उनके जो नेता है अब डिमांड भी कर रहे हैं कि उनको मुख्यमंत्री बनाना जाना, बनाना चाहिए या फिर उनको डिप्टी सीएम बनाना चाहिए। अब ये सब आगे की बात होगी कि रणनीति कैसे बनती है और किस तरीके से NDA आगे बैठकें करता है और कौन मुख्यमंत्री बनता है। लेकिन निश्चित तौर पर Ajit Pawar ने यह साबित कर दिया है कि उन्होंने ये जो चुनाव था ये सिर्फ जंग उनके इस Maharashtra में विधानसभा चुनाव की नहीं थी, ये जंग उनकी इमेज की थी, ये जंग उनके परिवार से थी और ये जंग उनके चाचा से थी। और इसीलिए वो अपनी सीट यानी कि बारामती में भी जीत गया, लगभग नब्बे हजार से ज्यादा वोट, और वो और भी बढ़ सकता है, एक लाख भी हो सकता है, लेकिन नब्बे हजार से ज्यादा वोट उनको जरूर मिले बारामती सीट से। और उन्होंने ये नारा भी सही कर दिया है कि अजित दादा राज्य में, स्टेट में और सुप्रिया ताई केंद्र में, और शायद ये जो नारा था ये सही साबित हो गया है। अब लोग इसी को सपोर्ट कर रहे हैं।
मतदान बढ़ा है तो कहीं ना कहीं जीत जीत हमारी पक्की होगी और हम साफ तौर पर देख सकते हैं लाडली बहनों की चेहरों की जो मुस्कान है और कहीं ना कहीं जीत की जो खुशी, मैं चाहूंगा स्पष्ट रूप से दिखाया जाए। दीदी क्या कहेंगी, क्या ये जीत बहनों की है भाइयों के लिए?
बिल्कुल, ये बहनों की जीत है भाइयों के लिए। जैसे भाई ने गिफ्ट दिया था बहनी को, वैसे बहन लोगों ने भाई को गिफ्ट दिया है। ये बहुत अच्छा है। हमारा दो दादा है, एक वादा अजीत दादा, क्योंकि ये सरकार हमारे दादा को इतना कुछ बोलती थी, हम घुट घुट जीते थे, लेकिन देखिए आज महिलाओं ने सच्चाई पूरी दिखा दी है। जो, जो भी कुछ बचा हुआ था वो भी हमारी तरफ आने वाला है। गुलाल हमारा ही था और हमारा ही रहेगा। एक वादा अजीत दादा।
पूरी तरह से आ, क्या कहेंगे सर, एक बड़ी जीत का जो है अपने राज्य में जो है दर्ज की है।
maha vikas aghadi ने कभी सोचा नहीं था कि ये mahayuti की इतनी बड़ी जीत होगी।
आपने देखा होगा महायुति की जो नेता है भाजपा के devendra fadnavis साहब, अपने अजीत दादा और शिंदे, एकनाथ राव शिंदे साहब, इन तीन लोगों ने, तीन लोगों की जो टीम ने ये करिश्मा इस Maharashtra में दिखाया वो उल्लेखनीय है। इसलिए कि आज जो वादा इन तीनों लोगों ने किया था महायुति के नेताओं ने बहनों के लिए, वो वादा पूरा किया है। और अभी जो डेढ़ हजार रुपये हम अपने बहनों को देते थे, आने वाले दस दिन में हमारी सरकार पहले बैठेंगे और दस दिन के अंदर इक्कीस सौ रुपये का, अ, नियोजन बहनों के लिए पहला किया जाए।
साफ तौर पर हमने देखा पूरी तरह से जल्लोष है, खुशी है और आत्मविश्वास की एक बेहद बड़ी लहर जो है पूरे कार्यकर्ताओं में, महायुति में बैठे हुए तीनों दलों में जरूर दिखाई दे, दे रही है। और साफ तौर पर कहीं ना कहीं जनता ने, जो राज्य की जनता ने महायुति के मैनिफेस्टो पर विश्वास दिखाया है। कैमरा पर्सन पंकज के साथ नरेंद्र पुरी, News 24 नागपुर।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।